तो दोस्तों फाइनली आ चुका है जी इन्फिनिक्स नोट सीरीज का Note 12। जी हाँ, यहाँ पर इन्फिनिक्स नोट सीरीज है वो पाकिस्तान में काफ़ी पॉपुलर जाती है। यहाँ पर इसके नोट सीरीज जब भी लॉन्च होती है कमाल की सेल होती है और ये नोट सीरीज के जो इसके फ़ोन होते हैं वो काफ़ी कमाल के होते हैं। यहाँ पर जी infinix ka new mode infinix note 12 आ गया है। आज हम यहाँ पर इसकी UNBOXING करेंगे। यहाँ पर आपको इसके अंदर MediaTek Helio G96 ultra gaming processor देखने को मिलता है। हमें इसके अंदर अमोलेड डिस्प्ले भी मिल जाता है। जी हाँ, अमोलेड डिस्प्ले मिल रहा है यार, काफ़ी कमाल हो गया। जो हमारा गेमिंग एक्सपीरियंस है वो डिस्प्ले रेजोल्यूशन इतनी हाई होगी तो हमें काफ़ी मज़ा आने वाला है। इसके अंदर हमें तीन वेरिएंट देखने को मिलेंगे। एक तो छः जी बी रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी वाला वेरिएंट है, उसमें चिपसेट हमें Helio MediaTek G eighty five देखने को मिलेगी। प्राइस की बात करें तो तीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे प्राइस रखे गए हैं। यहाँ पर जी हमें infinix Note 12 के अंदर आठ जी बी रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी वाला एक वेरिएंट मिलेगा। इसकी प्राइस की बात करता हूँ चौंतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे प्राइस रखे गए हैं। और यहाँ पर हमें एक और मॉडल मिलेगा आठ जी बी रैम और दो सौ छप्पन जी बी। यहाँ पर इसकी प्राइस की बात करता हूँ उनतालीस हज़ार नौ सौ इसके प्राइस रखे गए हैं। तो यार यहाँ पर आज हम इसकी UNBOXING करते हैं, देखते हैं ये फ़ोन कैसा है, इसमें हमें मज़ीद क्या क्या फीचर देखने को मिलते हैं और इसका डिज़ाइन कैसा है। जी हाँ, डिज़ाइन के हवाले से इन्फिनिक्स तो भाई टॉप वन पर जा रहा है। तो यहाँ पर आपके टाइम को ज़ाया नहीं करते, चलते हैं जी कंप्लीट UNBOXING की तरफ। तो दोस्तों ये है जी infinix Note 12 का बॉक्स। बॉक्स काफ़ी प्यारा हमें मिलता है। यहाँ पर Note 12 लिखा हुआ है, MediaTek Helio G96 ultra gaming processor और यहाँ पर एमोलेड डिस्प्ले हमें इस पर मिलता है और ये बॉक्स पर मेंशन भी हुआ पड़ा है। बॉक्स के नीचे वाली साइड पे इसका कलर है जो हमें SNOWFALL देखने को मिल जाता है। बैक साइड पे कुछ हाईलाइट फीचर्स मिल जाते हैं, मेमोरी है, कनेक्शन है, बैटरी है और जितने भी फीचर्स हैं सब लिखे हुए मिल जाते हैं। एमोलेड का लिखा हुआ है, जी नाइन्टी सिक्स चिपसेट है, eight G B plus five G B RAM extend हो जाएगी ये लिखा हुआ है। चलिए यहाँ पर बॉक्स ओपन करते हैं। बॉक्स ओपन कर लेते हैं। बॉक्स ओपन करने पे हमें सामने ही मिलता है हमारा फ़ोन, एक पैकिंग के अंदर है, इसको हम निकाल लेते हैं बाहर। तो ये पैकिंग को भी हम कर लेते हैं रिमूव। वाह, तो इसका जो कलर है ना वो काफ़ी कूल लग रहा है और इसका जो डिज़ाइन है वो भी काफ़ी मज़े का देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर बैक है ना मुझे काफ़ी यूनिक लगी है, ऊपर से अलग है नीचे से अलग है। तो ये पावर बटन प्रेस करके फ़ोन को ऑन भी कर लेते हैं, जब तक देख लेते हैं एसेसरी में क्या है। तो यहाँ पर वन एक्स गोल्ड मिल जाता है हमें, एक्स पार्क का मिल जाता है, एक फ्री फ़ोन जीत सकते हैं। और यहाँ पर हमें इसके अंदर एक सिलिकॉन कवर भी साथ में मिल जाता है, स्क्रैच लगने से बचाएगा। और मजीद बॉक्स में सिम इलेक्ट्रिकल टूल मिल जाता है। यहाँ पर हमें थर्टी थ्री वाट का एक चार्जर मिल जाता है और यहाँ पर काफ़ी अच्छा चार्जर है, फास्ट चार्जिंग करेगा। और मज़ीद बॉक्स के अंदर हमें इसमें एक सी टाइप डाटा केबल देखने को मिल जाती है। जी हाँ, ये सी टाइप चार्जिंग करेगा।
तो मज़ीद बॉक्स के अंदर हमें कुछ नहीं मिलता, खाली है। तो यहाँ पर आते हैं जी फ़ोन की तरफ। फ़ोन की बैक पे हमें दो कैमरे मिल रहे हैं और नीचे एक और, यानी कि टोटल तीन कैमरे हैं और एलईडी लाइट दी गई है। जो कैमरे का वो डिज़ाइन है वो काफ़ी स्टाइलिश सा हमें देखने को मिला। बैक इसकी मैट दी गई है, ऐसा लगा जैसे ग्लास की है। इन्फिनिक्स देखें ये मैट भी होता है और शाइनिंग में भी देता है। ऊपर से बॉर्डर कैमरे के साथ वो शाइनिंग में मिल रहा है। बैक काफ़ी मज़े की है। नीचे वाली साइड में हमें हैंड फ्री का ऑप्शन मिल रहा है, माइक मिल रहा है, सी टाइप चार्जिंग पोर्ट मिल रही है और यहाँ पर स्पीकर देखने को मिलता है। बिल्कुल प्लेन बॉडी है और यहाँ पर पावर बटन मिल रहा है। ये फिंगरप्रिंट सेंसर के भी वर्क करेगा और यहाँ पर वॉल्यूम बटन डाउन मिल जाता है, वॉल्यूम अप मिल जाता है। ऊपर वाली साइड बिल्कुल हमें प्लेन देखने को मिल जाती है और यहाँ पर हमें सिम ट्रे का ऑप्शन मिल जाता है और ये बिल्कुल प्लेन मिल जाती है। तो यहाँ पर काफ़ी प्यारा फ़ोन लग रहा है। फ्रंट साइड में हमें बीच में एक कैमरा देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर जी हम पावर बटन को प्रेस करके अपने फ़ोन को ऑन कर लेते हैं। मज़ीद जानते हैं इस फ़ोन के बारे में, इसमें हमें मज़ीद क्या क्या फीचर देखने को मिलते हैं। फ़ोन हो चुका है ऑन। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके डिस्प्ले की फर्स्ट लुक, काफ़ी कलरफुल डिस्प्ले है, एमोलेड डिस्प्ले दिया गया है यहाँ पर 1000 नाइट्स पीक के साथ। डिस्प्ले साइज़ की अगर मैं बात करूँ तो 6.7 इंच इसका डिस्प्ले साइज़ हमें मिल रहा है। यहाँ पर 86.0% स्क्रीन टू बॉडी रेशो हमें इसकी देखने को मिल जाती है। जी हाँ, यहाँ पर डिस्प्ले ऑप्शन हमें इसकी 1080 देखने को मिल रही है, मल्टीप्लाई 2400 पिक्सल के साथ और यहाँ पर 393 PPI density देखने को मिल रही है। काफ़ी मज़े का डिस्प्ले है। यहाँ पर हम इसमें वीडियो प्ले कर लेते हैं तो फुली HD आप इसके अंदर वीडियो प्ले कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके डिस्प्ले रेजोल्यूशन काफ़ी अच्छी है, बिल्कुल कलरफुल एकदम क्लियर नज़र आ रहा है। यहाँ पर अगर आप मूवीज़ देखते हैं, गेम्स खेलते हैं, गेम्स के लिहाज से एमोलेड डिस्प्ले काफ़ी बेहतर होता है, आपको गेम परफॉर्मेंस बहुत अच्छी देता है। तो यहाँ पर मूवीज़ के लिहाज से भी काफ़ी बेस्ट है। तो डिस्प्ले काफ़ी इसका कमाल का दिया गया है। यहाँ पर डिज़ाइन देखा जाए, डिस्प्ले देखा जाए, उसके हवाले से काफ़ी बेस्ट है। यहाँ पर इस फ़ोन के अंदर हमें एंड्रॉयड का लेटेस्ट सॉफ्टवेयर देखने को मिलता है, एंड्रॉयड 12 बिल्टन दिया गया है। और यहाँ पर आपको XOS 10.6 देखने को मिल जाता है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है, इसके अंदर हमें लेटेस्ट सॉफ्टवेयर मिल रहा है, आप इसको अपग्रेडेबल भी कर सकते हैं। जहाँ पे डिस्प्ले कमाल का दिया गया है, वहाँ पर इस फ़ोन के अंदर हमें चिपसेट भी काफ़ी कमाल की देखने को मिलती है। जी हाँ, मीडिया टेक हमें यहाँ पर Hellio G96 chipset देखने को मिलती है, 12 नैनोमीटर पे ये दी गई है। CPU हमें इसके अंदर ओक्टा कोर मिल जाता है, two multiply two point zero five gigahertz और यहाँ पर हमें Cortex A seventy six and six multiply two point zero gigahertz Cortex A double five इसमें हमें मिल जाता है। यहाँ पर जीपीयू हमें इसके अंदर माली देखने को मिलता है G fifty seven M C two. जी हाँ, जीपीयू भी काफ़ी कमाल का दिया गया है, जो हमारा गेमिंग एक्सपीरियंस है वो काफ़ी बेस्ट रहने वाला है। यहाँ पर बात करते हैं जी इसकी मेमोरी की। इसकी मेमोरी जो हमें इस फोन के अंदर एट जी बी रैम मिल रही है और दो सौ छप्पन जी बी मिल रही है, और एक तो एट जी बी रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी है। तो यहाँ पर आप जाएंगे तो यहाँ पर देखें आपको इसके अंदर बिल्ट इन स्टोरेज देखने को मिल रही है दो सौ छप्पन जी बी और यहाँ पर जी तेरह पॉइंट थर्टी थ्री जी बी मेरी इसमें यूज़ भी हो चुकी है। बात करते हैं यहाँ पर कैमरे की। बैक पे इसके हमें तीन कैमरे देखने को मिलते हैं जो कि काफ़ी कमाल के हैं। कैमरा हमें यहाँ पर 50 मेगापिक्सल का देखने को मिलता है, 1.6 अपर्चर है, वाइड है, और साथ में हमें 2 मेगापिक्सल का एक कैमरा मिलता है, 2.4 अपर्चर है, डेप्थ कैमरा है, और यहाँ पर हमें जी एक वीजीए कैमरा मिल जाता है। तो कैमरे को ऑन कर लेते हैं। कैमरे में हमें क्या क्या फीचर्स मिलते हैं ये आपको दिखाते हैं। कैमरे में सबसे पहले हमें यहाँ पर इसमें शॉर्ट वीडियो का ऑप्शन मिलता है, आप इसके अंदर शॉर्ट वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। और आगे आपको इसमें वीडियो का ऑप्शन मिलता है। वीडियो के अंदर आप यहाँ पर टेन एटी पी पे, सेवन ट्वेंटी पे और टू के तक इसमें वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। और यहाँ पर सेवन ट्वेंटी पी पे आप इसमें बुके इनेबल कर सकते हैं, जो बैकग्राउंड हमारा ब्लर होता है वो भी आपको इसमें ऑप्शन मिल जाता है। और यहाँ पर आप इसमें ब्यूटी ब्यूटी ऑन भी कर सकते हैं, फ्लैश लाइट ऑन ऑफ भी कर सकते हैं। आगे आपको इसमें ए आई कैम का ऑप्शन मिल जाता है। ए आई कैम में आप डायरेक्ट फिफ्टी मेगा पिक्सल से भी तस्वीरें ले सकते हैं। आगे आपको इसके अंदर ब्यूटी का ऑप्शन मिलता है। ब्यूटी में नॉर्मल जो आप हैं वो तस्वीरें ले सकते हैं, काफ़ी खूबसूरत आ जाती हैं। यहाँ पर आप अपनी मर्जी से सेटिंग भी कर सकते हैं। आगे आपको इसके अंदर पोर्ट्रेट का ऑप्शन मिल जाता है। पोर्ट्रेट में आप इसका बैकग्राउंड है वो ब्लर कर सकते हैं, ये भी काफ़ी अच्छा है। सुपर नाइट का ऑप्शन इसमें मिल जाता है, ये काफ़ी अच्छा वर्क करता है। यहाँ पर आपको मजीद ऊपर करते हैं तो आपको इसके अंदर जी स्लो मोशन भी मिल जाता है, पैनोरामा भी मिल जाता है, ए आर शॉर्ट प्रो का ऑप्शन मिल जाता है और डॉक्यूमेंट्स और टाइम लैप्स भी आपको इसमें मिल जाते हैं। कैमरे की बात की तो फ्रंट कैमरे में आते हैं। फ्रंट कैमरा हमें यहाँ पर इसका 16 मेगापिक्सल का देखने को मिलता है और 16 मेगापिक्सल में आप फ्रंट कैमरे से दस अस्सी पे वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं थर्टी एफ पी एस पे। यहाँ पर जी बात करते हैं इसके स्पीकर की। नीचे हमें एक स्पीकर मिल रहा है और ऊपर इसमें ड्यूल स्पीकर दिए गए हैं। जब भी आपको कोई कॉल आएगी तो एक चलेगा और जब आप कोई म्यूज़िक प्ले करेंगे तो वीडियो प्ले करेंगे तो दोनों स्पीकर चलेंगे। तो ये काफ़ी मज़े का है, स्पीकर साउंड इसका बहुत ही अच्छा है। यहाँ पर आपको इसमें three point five M M jack भी मिल जाता है। हमें इसके अंदर वाईफाई मिल रही है, ब्लूटूथ भी है, जीपीएस भी हमें इस फ़ोन के अंदर मिल जाता है और आपको इसके अंदर एफएम रेडियो भी बिल्टन मिल जाता है। आप इसके अंदर यूएसबी भी लगा सकते हैं, ये यूएसबी को सपोर्ट करता है और एक हज़ार जी बी की आप इसके अंदर हार्ड ड्राइव भी लगा सकते हैं, ये हार्ड ड्राइव को भी सपोर्ट करता है। फिंगरप्रिंट सेंसर की बात की तो वो हमें साइड में मिल जाता है, काफ़ी फास्ट वर्क करता है इसका फिंगरप्रिंट सेंसर। और यहाँ पर जी हमें इसके अंदर एक्सरोमीटर भी मिल रहा है, जैरो भी हमें इसके अंदर मिल रहा है। जी हाँ, इसमें जैरो दिया गया है, गेम के लिए काफ़ी ये ज़रूरी होता है। प्रोक्सिमिटी भी दिया गया है, कंपस भी हमें इसके अंदर मिल जाता है। बात की जाए बैटरी की तो वीवर पाँच हज़ार एम ए एच बैटरी है, नॉन रिमूवेबल बैटरी है। तो यहाँ पर हमें फास्ट चार्जिंग मिल रही है, थर्टी थ्री वाट पे ये फास्ट चार्जिंग करने वाला है, ये भी काफ़ी बेस्ट हो गया है। ये थी आज की वीडियो। वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल में सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।